दोस्तों सचीन तेंदुलकर को उनकी परसेंचर क्रिकेट का भगवान कहते हैं सैकड़ों का सैकड़ा और 34,000 इंटरनेशनल रन और अंगिनत रिकॉर्ड सचीन तेंदुलकर खिलाडियों में वह नाम है जो संबहता भारती अकबारों में सबसे अधिक बार छपा होगा लेकिन क्या आप जानते हैं कि सचीन तेंदुलकर ने अख़वार में पहली बार अपना नाम छपवाने के लिए एक ऐसी बैमानी की थी तो ताउम्र उन्हें खलती रही जी हाँ सचीन तेंदुलकर ने अपने स्कोर में एक्स्टर रन जोडने का किस्सा अपनी आटो बाई गुराफी प्लेइंग इट माई वे में बताया है इतिफाक से उनका या पहला मैच भी था सचीन लिखते हैं स्कूल के लिए मेरा पहला मैच इतना बुरा भी नहीं था मैंने 24 रन बनाए और हम मैच जीत भी गए लेकिन इस मैच को दूसरे कारण से याद रखता हूँ मैंने इससे एक मैधोन सबक सीखा इसने मुझे सिखाया कि कभी भी अनेतिक तरीकों का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए सचीन तेंजुलकर आगे लिखते हैं जो घटना में बताने जा रहा हूँ उसमें अकवार में मेरा नाम पहली बार चपा जिसे एक सुख़ग घटना होना चाहिए था मुंबई में उस समय एक नियम सा था कि अकवार में किसी भी खिलाडिक नाम तभी चपता था जब उसने 30 तरण से अधिक बनाये हो मैंने 24 तरण बनाये थे लेकिन टीम के स्कोर में काफी सारी अत्रिक तरण थे स्कोरर ने 6-73 रन मेरे खाते में डालने का प्रस्ता हो दिया ताकि मेरा स्कोर 30 रन हो जाए स्कोरर का तर्ग था कि इससे इस पर कोई फरक नहीं पड़ता कि टीम का स्कोर भी नहीं बदल रहा था मैंने हा कर दी और यह समझ नहीं पाया कि मैं किस जमेले में पढ़ने जा रहा हूँ सचिन कहते हैं अगली सुभ़ जब मेरा ना मुंबई के अख़वार में छपा लेकिन आच्रेकर सर इससे बेहत नाराज हुए उन्होंने मुझे फटका रहा कि जो रहन मैंने बनाए ही नहीं उन्हें अपने खाते में कैसे जुड़वा लिये मजे अपसोस हो रहा था मैंने अपनी गलती मान ली और सरसे वादा क्या कि दुबारा ऐसा कभी नहीं हो लिए क्रिकेट प्रेमी जानते हैं कि सचीन तेजुकर के नाम इस केल के सैकड़ो रिकॉर्ड है इसमें 100 इंटरनेस्टल चतक पुरनचास वंडे और एक्कावन टेस्ट चतक सामिल है वे 200 टेस्ट खेलने वाले एकमात्र क्रिकेटर है और सबसे अधिक 463 वंडे मैच खेलने का रिकॉर्ड भी उन्हीं के नाम है उन्होंने एक टी-टी मैच भी खेला है इस तरह सचीन के नाम 664 इंटरनेस्टल मैच खेलने का रिकॉर्ड है उन्होंने इन मैचों में 34,367 मनाये हैं दुनिया का कोई और किर्केटर 30,000 का आगड़ा भी नहीं छो चता है दोस्तो जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और ऐसी ही जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए